नमस्कार दोस्तों, मैं रीता स्वागत करती हूँ आपका Rita ji Bihari kitchen में। तो यहाँ पर देखिए हम सहजन ले लिए हैं, एकदम अभी सहजन देखिए एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट नरम नरम है। इसका सब्ज़ी बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है और बहुत आसान तरीके से बन जाता है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम आधा किलो सहजन ले लिए हैं, दो टमाटर ले लिए हैं और चार आलू लिए हैं। आलू को हम छील लिए हैं। आप चाहे तो बिना छिलका के भी, छिलका से भी बना सकते हैं और छील के भी बना सकते हैं। तो देखिए सहजन एकदम जैसे बोरो हम लोग तोड़ते हैं उसी तरीके से तोड़ रहे हैं। इतना सॉफ्ट है कि हम आपको क्या बता सकते हैं। देखिए सिर्फ़ ऊपर थोड़ा सा है जो जिधर से डंठल डंठल तोड़ते हैं उधर थोड़ा सा कड़ा है, बाकी सब एकदम सॉफ्ट है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए कितना आसानी तरीके से इसको हम बना रहे हैं। तो चलिए इसको पूरा हम बना लेते हैं और बहुत ही खाने में भी फ़ायदा होता है इसका बहुत ही। तो देखिए यहाँ पर हम सहजन बना लिए हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से और आलू को भी हम कट कर लिए हैं। और सहजन देखिए कितना एकदम नरम नरम सॉफ्ट सॉफ्ट है। तो ये आप बना सकते हैं घर पे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आलू को भी हम काट लिए, टमाटर हम बाद में काटेंगे, अभी नहीं काटे हैं। और इतना ही सब्ज़ी हम देखिए काट लिए, इसके लिए मसाला लिए हैं। तो देसी सब्ज़ी तो देसी मसाला ही के साथ ही बनेगा। तो यहाँ पर देखिए सरसों लिए हैं, सरसों वाला सहजन की सब्ज़ी बनाएँगे। तो जितना हमारा राई है उतना ही हमारा लहसुन है, राई लहसुन बराबर है। तीखा अनुसार मिर्च है, एक चम्मच जीरा है, एक एक चम्मच गोलकी है, एक चम्मच जीरा है और एक गरम मसाला का पत्ता है और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तो इतना सा ही मसाला है। तो चलिए बनाते हैं सब्ज़ी। तो कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है, इसमें हम डालेंगे दो तौली सरसों का तेल। और तेल हमारा गर्म हो गया है तो यहाँ पर देखिए हम पचफोरना इसमें डाल दिए हैं। इसी में सूखा हुआ मिर्च डाल देंगे तोड़ के। तो हमारा फोरन भी अच्छी तरीके से पक चुका है। अब इसमें हम आलू डालेंगे। आलू को अच्छी तरीके से भूंज लेंगे। आलू को अच्छी तरीके से मतलब बहुत अच्छी तरीके से भून लें। इतना भूनेंगे कि लगभग हमारा आधा आलू पक जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमको पाँच से सात मिनट हो गया है आलू भूनते भूनते। यहाँ पर अब सहजन डाल देंगे। तो देखिए यहाँ सहजन भी हम रख दिए हैं मतलब साफ करके और पूरा सहजन ले लिए हैं। इसको भी अच्छी तरीके से सारा सहजन को मिला लेंगे। और सहजन का सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा करता है। तो आप भी बनाइए, आप बनाने में भी बहुत आसान है। सहजन का जब भी सीजन आए तो आप ज़रूर बनाए। तो देखिए यहाँ पर एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा, और ये सब्जी खाने में बच्चे दिक्कत भी नहीं करते हैं। इसको झाँक देते हैं, थोड़ा सा झाँक झाँक के भूंज लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फिर से इसको देख लेते हैं। दो तीन मिनट हो गया है। देखिए सहजन हमारा भुंजा गया। यहीं पर हम पिसा हुआ मसाला डाल देंगे। तो जो भी हम मसाला पीसे थे, सरसों सरसों नहीं राई पीसे थे, राई और लहसुन जो मसाला था, यहीं पर हल्दी पाउडर एक चम्मच डाल देंगे।
धनिया पाउडर एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच डाल देंगे। इन सबको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और राई वाला मसाला बहुत अच्छी तरीके से भून जाता है तो उसका वो झांसा, जो झांसपन लगता है वो ख़त्म हो जाता है। अगर अच्छे तरीके से भून लीजिएगा तो झंसाना नहीं लगेगा। और सहजन के सब्ज़ी में बहुत विटामिन भी पाया जाता है, बहुत सारा बीमारी से भी हमें बचाता है। और हमारे तरफ़ एक कहावत है तो सहजन का सब्ज़ी चैत में कुछ है तो चैत में हमारे तरफ़ ज़रूर सहजन खाया जाता है, हमारे तरफ़ के गाँव का कहावत है। तो चलिए हमको वो कहावत नहीं पता है, लेकिन हाँ इतना जानते हैं कि अभी चैत का महीना चल रहा है, चैत में मतलब अप्रैल तो इंग्लिश महीना है, लेकिन हिंदी से चैत में सहजन ज़रूर खाना चाहिए और करेला भी खाना चाहिए। चलिए सहजन तो हम बना लिए हैं और करेला भी आपको जल्दी से बना के दिखाएँगे, तो फिर आप बना लीजिए। यहाँ पर कटा हुआ दो टमाटर डाल देंगे और ये हमारा देसी टमाटर, ये कुछ ज़्यादा ही खट्टा होता है तो इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो देखिए हमारा सब्ज़ी सबको अच्छी तरीके से टमाटर और मसाला सब अच्छी तरीके से मिला दिए और यहीं पर हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, ताकि सब्ज़ी हमारा बहुत अच्छी तरीके से भूंज जाए। अभी सॉफ्ट है सहजन तो उतना दिक्कत नहीं होता है चलाने में, और जब कड़ा हो जाता है तो थोड़ा दिक्कत होता है सब्ज़ी चलाने में। तो अभी भी ठीक है, और दोनों का अपना अपना मज़ा है, थोड़ा सॉफ्ट है उसका अपना ही मज़ा है और थोड़ा सख्त हो जाता है उसका अपना ही मज़ा है। तो चलिए यहाँ पर हमारा सब्ज़ी देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से सब्ज़ी हम भूंज लिए हैं यहाँ पर। और इतना अच्छा देखिए खुशबू आ रहा है कि क्या आपको बताएँ, और बहुत अच्छा खुशबू भी आ रहा है। सब्ज़ी देखिए कितना देखने में सुंदर भी लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी होगा। तो यहीं पर हम इसमें ग्रेवी अनुसार पानी डाल देंगे। तो पहले हम मसाला जो पीसे थे वो वाला पानी डाल दिए हैं। तो देखिए हमारा सब्ज़ी कितना अच्छा देखने में लग रहा है। तो जितना आपको ग्रेवी चाहिए उतना इसमें आप पानी डाल लें। तो सब्जी में हम पूरा पानी डाल दिए हैं। सब्जी को अच्छी तरीके से मिला के इसको झाँक देंगे प्लेट से। पाँच से सात मिनट, पाँच से सात मिनट तक इसको झाँक के पका लेंगे, क्योंकि सब्जी हमारा आधा पक चुका है, मतलब आधा ही बचा हुआ है। तो चलिए इसको झाँक के पका लेते हैं। यहाँ पर देखिए लगभग पाँच सात मिनट हो गया है, सात से आठ मिनट हो गया है। सब्जी हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है, देख सकते हैं। तो हम सब्जी को बिल्कुल ऐसा ही रखेंगे, ना ज़्यादा ग्रेवी रखेंगे ना ज़्यादा सूखा रखेंगे। और चलिए सब्जी को उतार लेते हैं हम। तो देखिए हमारा सब्जी बन के एकदम तैयार हो गया है। इसी पे कट, कटा हुआ धनिया का पत्ता डाल देते हैं।
अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी दबा ले ताकि जब भी हम ऐसा वीडियो डालें तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और देखिए हमारा सब्ज़ी एकदम बन के तैयार हो गया है। तो आप भी बनाइए और पूरे परिवार को खिलाइए। और यहाँ पर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।